कई बार कुछ ऐसी घटनाएं सामने आ जाती हैं जिस पर विश्वास करने से पहले आश्चरे होता है और दिमाग में बार-बार ये सवाल आता है कि आकिर ऐसा भी हो सकता है राजानी में अपनी पत्नी को श्लील पोटो भेजने का एक मामला सामने आया है पीडिता पत्नी ने पती के खिलाफ टीकरा पारा थाने में रिपोर्ट दर्च करवाई है आरोपी पती का नाम हिमान्शु मिश्रा है जिससे पुलिस ने गिरफतार कर लिया है राजपुरा निवासी हमान्शु मिश्रा आय दिन अपनी पत्नी को धमकी देता था और अश्लील पोटो और अश्लील बाते करता था जिस पर पीडिता ने मारपीट और धमकी के साथ अश्लील फोटो भेशने का आरोप लगाया है पीडिता पत्नी और आरोपी शादी के बाद से अलग रह रहे थे पिछले आठ महीने से दोनों के बीच विवाद चल रहा था टिक्रा पारा टी आई याकूब खान ने बताया कि पचपेडी नाका में रहने वाली महिला का रायपूरा निवासी हिमांशू मिश्रा के साथ विवा हुआ था आरोपी हिमांशू पीडिता से मार पीड भी करता था दोनों अलग रह रहे थे पती-पत्नी के बीच पिछले आठ महीनों से विवाद चल रहा था हिमांशू अपनी पत्नी को धंकी देता था और अश्लील फोटो और अश्लील बाते करता था पीडिता की शिकायद पर उसके पती आरोपी हिमांशू मिश्रा को गिरपतार कर जेल भेज दिया गया है प्रिक्र हमारी चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद